जय हिंद। सिडबी से ग्रेड ए Assistant Manager की वैकेंसी निकल गई है। Assistant Manager में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग, जिसमें Civil से, Electrical से, Mechanical से ये भर्ती है और ग्रेड ए सहायक प्रबंधक भर्ती है। तो इसका Notification कैसे मिलेगा, सिलेबस कैसे मिलेगा, eligibility full detail, last date 24/3/2021 है। तो सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। इससे पहले मैं वीडियो को स्टार्ट करूँ, इसके लिए आप मेरे Twitter अकाउंट को फॉलो कर दो, नई नई job की Notification आपको यहाँ से मिल जाएगी। ये मेरा Instagram अकाउंट है, यहाँ पर भी चीज़ें आपको अवेलेबल हो जाएंगी। ये मेरा यूट्यूब चैनल है, यहाँ पर आपको नई नई job की वीडियो मिल जाएगी। और ये मेरा प्रयागराज अध्ययन है, यहाँ पर नई नई job की प्रिपरेशन अब होनी होगी। तो ये नया यूट्यूब चैनल है। अब आइए देख लेते हैं। सबसे पहले तो आपको ये ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, जहाँ से आपको Notification और फॉर्म को कैसे भरना है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, लिंक वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, देखिए यहाँ पर आपको इस कैरियर के ऑप्शन पर, इस कैरियर के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लियर है? अब आइए मैं क्लिक करके दिखाता हूँ। जैसे ही आप क्लिक करेंगे एक नया पेज ओपन होके आ जाएगा। आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, आपको सबसे टॉप पर ही यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए ये सबसे टॉप वाला जो लिंक है, इसी के ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा। स्टार्टिंग डेट क्या है, 4/3/2022। फॉर्म स्टार्ट हो गया है 4/3/2022 से, मतलब आज से ही कुछ देर पहले। और लास्ट डेट क्या है सबमिशन का, 24/3/2022। तो इससे पहले ये फॉर्म खत्म हो, उससे पहले आपको इस फॉर्म को भरना है। तो आइए देख लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो मैंने क्लिक कर दिया है कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर क्या है, सबसे टॉप पर ही, सबसे टॉप पर ये वाली जो लिंक आपको देखने को मिल रहा है, आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लियर? आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो मैंने क्लिक, क्लिक कर दिया तो कुछ इस तरीके से आपको आ जाएगा। बाकी आप इसको जूम कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से मैंने जूम कर दिया है। जूम करने के बाद देखिए सिडबी से ये वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी है। अब आइए यहाँ पर देख लेते हैं इसकी डेट वगैरह। तो डेट पे अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले देखिए इसका जो गेटवे है ओपनिंग रजिस्ट्रेशन का, तो 4 मार्च 2022 से है। क्लोजिंग डेट अगर आप देखेंगे तो 24 मार्च 2022 है। बाकी ये सारे डेट आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इंटरव्यू कब होगा। ऑनलाइन एग्जामिनेशन 16 अप्रैल को, इंटरव्यू जो शेड्यूल होगा मई 2022 में है। तो ये सारी जानकारी कट ऑफ वगैरह आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। ये महत्वपूर्ण जानकारी थी डेट की। अब आइए यहाँ पर देख लेते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट। देखिए यहाँ पर क्या है, मैं आपको दिखा देता हूँ। Number of post, name of post है। यहाँ पर पोस्ट आप देखेंगे और पे स्केल पर मंथ। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे सैलरी आपकी दी हुई है 70,000 रुपए आपकी सैलरी होने वाली है अप्रॉक्सीमेटली। ठीक है, अप्रॉक्स आपको 70,000 पर मंथ मिलेगा। और, अ, Assistant Manager Grade A जनरल स्ट्रीम से है। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करूं तो 100 वैकेंसी है। एस सी एस टी के लिए देखिए कृपया 16 और 7 है, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 24 और 10 है, यूआर के लिए 23 है। टोटल 100 पोस्ट हैं। बाकी ये जो पीडब्ल्यूडी के लिए रिजर्व है ये भी आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं। तो ये कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल थी और पोस्ट का नाम था। तो यहाँ पर सारी जानकारी मैं वन बाय वन देने वाला हूँ। पीडीएफ बहुत बड़ी है इसलिए सारी चीज़ें मैं नहीं पढ़ूंगा, मेन मेन चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। बाकी इसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप डाउनलोड करके आप रीड कर पाएंगे। अब यहाँ काफ़ी नीचे स्क्रॉल करने के बाद अगर आप, आप यहाँ पर देखेंगे तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी इसको रीड कर सकते हैं, जिसमें आप सिटीजन इंडिया के हैं, नेपाल, भूटान, ये भी टर्म्स कंडीशन आप यहाँ पर रीड कर लें, देन आप फॉर्म को भरें। इसके बाद अब यहाँ पर देख सकते हैं एज लिमिटेशन, आपकी एज क्या होगी तो four point, four point two में अगर देखेंगे एज में दिया गया है काउंट होगा मार्च 2000। देखिए यहाँ पर देखिए काउंट करेंगे तो मार्च 4 मार्च 2022 से आपकी एज गणना होगी, जिससे न्यूनतम वर्ष आपकी 21 और मैक्सिमम आपकी वर्ष क्या होना चाहिए, 28 वर्ष होना चाहिए। ये आपको एज देखने को मिल जाएगा। बाकी एज में रिलैक्सेशन अगर आप देखेंगे तो शेड्यूल कास्ट देखिए यहाँ पर एस सी एस टी के लिए 5 साल की छूट मिल जाएगी, ओबीसी के लिए अगर आप जाएंगे तो 3 साल के लिए मिल जाएगी। बाकी जो कैटेगरीज है उसमें 10 साल, 13 साल, 15 साल भी देखने को मिल जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग आप एज में जो रिलैक्सेशन है वो भी यहाँ पर रीड कर सकते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन, यहाँ पर क्या देखना है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको देख लेना है मार्च 24 2022। तो यहाँ पर देखिए पोस्ट, सबसे पहले तो यहाँ पर पोस्ट का नाम देखेंगे तो पोस्ट Assistant Manager की है, ग्रेड ए जनरल स्ट्रीम से है। स्ट्रीम को बताएं तो यहाँ पर जनरल है। अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखेंगे तो यहाँ पर देखिए बैचलर डिग्री इन लॉ क्या है, पहले ही पहला क्या होना चाहिए आपके पास, बैचलर डिग्री इन लॉ से हो और बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग, ठीक है, बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग यानी कि आपके पास बी की डिग्री हो, प्रेफरेंसबली क्या होगा, Civil से हो, Electrical से हो, Mechanical से हो, तो ये आपके पास हो। या देखिए बार बार और भी लिखा हुआ है तो इसका मतलब होता है या तो आप बैचलर लॉ से हो, बैचलर डिग्री हो, या फिर बी किए हुए हो Civil से, Mechanical से और Electrical से। फिर इसके बाद आप देखेंगे master degree in any discipline, ठीक, कि इसके डिसिप्लिन क्या है, कॉमर्स से हो, इकोनॉमिक्स से हो और मैनेजमेंट से हो। क्या होना चाहिए, मास्टर डिग्री आपके पास हो कॉमर्स इकोनॉमिक्स में, तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। फॉर सब्जेक्ट फॉर इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी रिकॉग्नाइज्ड बाय यूनिवर्सिटी, देखिए दिया हुआ है, यूजी से जो है प्रमाणित हो और सीए हो, चार्टर्ड अकाउंटेंट, सीएस हो, सीडब्ल्यूए हो, सीएफए और पीएचडी वगैरह यहाँ पर आप इंस्टीट्यूट रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से मान्यता प्राप्त हो, उससे आप किए होंगे तो आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। इसके अलावा भी चीजें देखिए क्या है इसके पास, क्वालिफिकेशन के लिए क्या होना चाहिए आपके पास। देखिए जनरल एंड ओबीसी के लिए 60% मार्क्स के साथ ये सारी जो डिग्रियां अगर आप देख रहे हैं, ये सारी जो डिग्रियां हैं ये सभी जनरल ओबीसी के लिए 60% होना चाहिए और एससी एसटी के लिए 55%, शेड्यूल कास्ट वगैरह देखिए ये दिया हुआ है एससी एसटी, जो एससी एसटी है वो 55% मार्क्स होना चाहिए और जनरल ओबीसी के लिए 60% मार्क्स होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को भर पाएंगे बड़े आसानी से। इसको स्क्रॉल करते चलिए, देखिए यहाँ पर दिया हुआ है मार्क्स ऑलरेडी, देखिए 60% 55% जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सिलेबस की। तो सिलेबस भी बहुत अच्छे से, इसका ये लिंक अलग से मैं दे दूंगा, अगर आप लोग बोलेंगे तो मेरे Twitter पर, Facebook पर, Instagram, LinkedIn पर और टेलीग्राम ग्रुप पर मैं आपको शेयर कर दूंगा, जिसमें से अगर आप सिलेबस देखेंगे तो जनरल नॉलेज एप्टीट्यूड का है 30 क्वेश्चन, नंबर ऑफ क्वेश्चन 30 है, मार्क्स एक एक क्वेश्चन के होंगे, 20 मिनट का समय मिलेगा, यानी एक क्वेश्चन पे एक मिनट भी नहीं मिलेगा। जनरल अवेयरनेस के मिल जाएगा विथ, उसके बाद देखिए बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्टर में है, जिसमें इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज के ऊपर आपके पास क्वेश्चन आ जाएंगे। 50 क्वेश्चन होंगे, 50 नंबर होंगे, आधा घंटा मतलब 30 मिनट का समय मिलेगा। देन आपको रीजनिंग एप्टीट्यूड है, इसमें भी 40 क्वेश्चन आएंगे, 60 मार्क्स के होंगे और 40 मिनट आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद चौथा नंबर भी आप पढ़ सकते हैं यहीं पे, और छह पांचवा नंबर भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि क्या-क्या होने वाला है। और यहाँ पर देखिए एक चीज और भी आपको देखने को मिल जाएगा, ऑनलाइन जो टेस्ट है, candidate will require answer by typing computer. तो ये जानकारी आप यहाँ पर पा गए। इसके बाद ये काफी लंबी पीडीएफ है, तो इसको आपको अच्छे से रीड कर लेना। देखिए यहाँ पर भी आपको देखिए ऑनलाइन एग्जामिनेशन कैसा है, सीबीटी होने वाला है, मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा तो ऑनलाइन ही होने वाला है। इसके लिए आप अच्छे से तैयारी कर लें। यदि कोई सहायता चाहिए तो आप हमारे Twitter पर, Facebook पर, Instagram, LinkedIn पर आप मुझसे क्वेरी कर सकते हैं। फॉर्म भरते समय इसमें अगर आप देखेंगे तो कुछ रिक्वायरमेंट भी दिया गया है जो आप यहाँ पर रीड कर लीजिए, इससे जानकारी आप यहाँ पर ले पाएंगे। देन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको चीज़ें अवेलेबल, जैसे आपको चीज़ें आप बना के रखें तभी आप फॉर्म को भरें। देखिए कॉल लेटर एग्जामिनेशन का प्रूफ हो जाएगा, आईडी प्रूफ वगैरह जब आप सेंटर पर जाएं तो आप अपना ले लें। ये सारी जानकारी आप यहाँ पर ले सकते हैं। हाउ टू अप्लाई, अप्लाई कैसे करना है वो भी मैं अभी आपको आगे दिखा दूंगा। तो ये पूरा Notification है, इस Notification को आप अच्छे से डाउनलोड कर लें। अब मैं इसमें नीचे आपको एक चीज़ और देखने को मिलेगा, वही चीज़ मैं ढूंढ रहा था कि मैं आपको दिखा दूं। इसमें नौवें नंबर पर, नौवें नंबर पर अगर आप यहाँ पर आएंगे तो देखिए S C S T P W B D को जो है कोई फीस देने की जरूरत नहीं है।
केवल इंटीमेशन चार्जेस आपको यहाँ पर लगना है एक सौ पचहत्तर रुपए। किसको? S C S T P W D को, जिसमें से टोटल आपकी फीस लगेगी एक सौ पचहत्तर रुपए। बाकी अगर आप देखेंगे तो general OBC EWS general category में आपको नौ सौ पच्चीस रुपये फीस लगेंगे, एक सौ पचहत्तर रुपये आपको इंटीमेशन चार्जेस लगेगा, टोटल ग्यारह सौ रुपीज़ आपको पे करना है। स्टाफ कैंडिडेट के लिए नील नील नील। तो ये थोड़ा सा बेवकूफ़ी है कि स्टाफ लोगों को इतना कि वो लोग सैलरी पा रहे हैं, एक बेरोजगार बंदे के लिए तो फ्री होना चाहिए, बट यहाँ पर इन्होंने ऐसा कर रखा है, कोई बात नहीं। अब यहाँ पर देखिए how to apply, कैसे अप्लाई करना है, तो इसके लिए आपको वेबसाइट पर आना पड़ेगा और देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहीं पर आपको देखने को मिल जाएगा, ये रहा लिंक, इस लिंक के ऊपर आपको जाना है और क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हालांकि ये अभी लिंक एक्टिव नहीं है, देखिए एक्टिव will be shortly दिया हुआ है, लेकिन जैसे ही इसका लिंक एक्टिव होगा आप यहीं से फॉर्म को भी भर पाएंगे। यदि कोई समस्या होती है, कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे क्वेरी कर सकते हैं। बाकी सारी जानकारी आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा। ये सारे लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। तो I think ये वीडियो समझ में आ गई होगी, चीजें क्लियर है। प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड गुड।